हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं S K M egg product India limited से रिलेटेड। क्या हमने इससे पहले कभी इस शेयर से रिलेटेड बातें करी है? तो एक बार हम अपने चैनल पे चलते हैं और एक बार देखते हैं कि हमने इससे रिलेटेड बातें करी है, तो आपको पता चलेगा कि SKM Egg की हमने बातें एक बार नहीं मल्टीपल टाइम्स करी है। ठीक है, आप यहाँ पर देखेंगे दो सौ रुपये वाला शेयर टारगेट 425, पाँच महीने पहले वीडियो बनाई थी, 425 का टारगेट भी लगा, उसके ऊपर भी गया। ठीक है, पाँच महीने में पैसे डबल से ज़्यादा भी होते हुए नजर आए। इसी तरीके से यहाँ पर भी देखोगे, ठीक है, बार बार यहाँ पर नीचे आ रहा था तब भी आपको बताया था। ठीक है, यहाँ पर दोबारा चीज़ें यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर रखी गई थी, बार बार आपको इसके पीयर्स ग्रुप से रिलेटेड भी यहाँ पर शेयर बताया गया था। ठीक है, आपको एक बार नहीं बार बार यहाँ पर शेयर से रिलेटेड रूबरू कराया था और बताया था कि यहाँ पर शेयर अच्छा है या बेकार है। तो क्या अब अपॉर्चुनिटी मिल चुकी है, क्योंकि आप देखोगे तो ये शेयर लगभग 565 से नीचे आया था, ठीक है, 364 तक, और अभी चार सौ रुपये पे चल रहा है। क्या ले लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए, क्या एग्जैक्टली करना चाहिए, उस शेयर से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा और जानिएगा इस कंपनी के बारे में as well as technical fundamental. But उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am small cap investor channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को यहाँ पर सीखना है। जब चीज़ों को सीखोगे तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि क्या चल रहा है, क्यों यहाँ पर शेयर भागते हैं, क्यों यहाँ पर शेयर गिरते हैं, क्या एग्जैक्टली रिस्क होती है, क्या रिवॉर्ड होता है। आप क्या करते हो जब प्रॉफिट होता है तो प्रॉफिट को लंबा नहीं चलने देते, और जब यहाँ पर लॉस होता है तो उसे लंबा चलने देते हो। ठीक है ना। तो इस वजह से लोगों के पैसे नहीं बनते। लॉस कटना उतना जरूरी है जितना प्रॉफिट में बने रहना है। ठीक है ना। तो ये आपको कोई नहीं सिखाएगा, ये आपको खुद ही सीखना पड़ेगा। बट स्टिल आपको स्टॉक मार्केट सीखना है, हमारी एडवाइस हमें आपको पता करना है कि कैसे आप एक अच्छे ट्रेडर, इन्वेस्टर और मिड टर्म इन्वेस्टर और अच्छे खासे पैसे, जिस तरीके से हम यहाँ पर शेयर को यहाँ पर समझते हैं और आपको बताते हैं उसी तरीके से चलते हुए नजर आते हैं। वो चीज़ें अगर सीखनी है तो यहाँ पर सबसे पहले तो वीडियोज़ है, वीडियोज़ में देखे, सीखे। और अगर किसी को बारीकियाँ सीखनी है तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, risk reward ratio, risk management, कब लेना है, कब बेचना है, कब क्या होता है, कब क्या नहीं होता है, वो आपको सब समझ में आएगा। बीस हजार रुपये का कोर्स है, पच्चीस हजार रुपये की यहाँ पर ये कोर्स एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस चौबीस से होने वाला है। तीन, तीन, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग दी जाएगी, मतलब यहाँ पर कोई भी इशू होगा आप आके पूछ सकते हैं। स्टॉक मार्केट में की जो स्ट्रेटेजी जो मैं यूज़ करता हूँ वो ऑनलाइन नोट सब कुछ आपको मिलता हुआ नजर आएगा। और कोर्स करने के बाद छः महीने का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, दुनिया की किसी मार्केट में काम कर लीजिएगा, कुछ भी करिएगा आप यहाँ पर आ, एक कदम आगे रहेंगे। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और किसी को साथ में काम करना है तो इन नंबरों पर नोट कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। बातचीत करने के कोई पैसे नहीं है, सिंपल जान सकते हो कि क्या हम ऑफर कर रहे हैं, क्या हम ऑफर नहीं कर रहे। S K M product export limited की बात करें तो जैसे कि मैं बता चुका हूँ SKM Egg जैसे एग से रिलेटेड प्रोडक्ट, ठीक है, जितने भी यहाँ पर यॉक से रिलेटेड प्रोडक्ट, जो प्रोटीन पाउडर होती है, बेकरी बेकरी के पाउडर्स होते हैं, ठीक है, जो बेकरी में यूज होते हैं वो ये बनाती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हर तरीके की वो मैनी बहुत सारी इंडस्ट्रीज में, ठीक है ना, ये आ, इनके प्रोडक्ट्स यहाँ पर यूज होते हैं। इंडिया में ही नहीं, इंडिया के बाहर भी ये प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट करते हैं और दूसरी जगह भी यहाँ पर एक्सपोर्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, अपने आप को और ग्रो करने के बारे में सोच रहे हैं। तो it is one of the best company, इसे याद रखना है। बट इससे पहले शेयर में आगे बढ़े, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक छोटा सा शेयर है, एक हज़ार करोड़ रुपए की कंपनी है। जब एक हज़ार करोड़ रुपए की कंपनी है तो याद रखिएगा रिस्क भी उसी तरीके से होगा। जब शेयर भागेगा तो भागेगा, अच्छा खासा भागेगा। जब गिरना शुरू किया तो ये हो सकता है कि 50 60 70 परसेंट तक शेयर गिरे और आप फिर फंसते हुए नजर आए। तो सही टाइम पे एंट्री और सही टाइम पे एग्जिट करना आना चाहिए। जब आपको बताया था वो एक बेहतरीन टाइम था, वहां पर पैसा बना, ऊपर के लेवल पे निकलना था। आप सोचे सोचोगे कि हमेशा ऊपर ही जाएगा तो ऐसा नहीं होता। जो चीजें ऊपर जाती है वो नीचे भी आती है और जो नीचे जाती है वो ऊपर भी आती है। आठ का पी है, बड़ा सस्ता नजर आता है, इंडस्ट्री का पी फोर्टी वन का है तो आपको लगेगा कि सस्ता है, बट पी के बेस पे यहाँ पर कभी काम नहीं करते। बुक वैल्यू से ज़्यादा है, इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है, पाँच सौ साठ रुपये का इसका 52 वीक हाई है। एज वेल एज डेट की बात करें, छप्पन परसेंट का डेट भी है, किसी तरीके की प्लेजिंग नहीं है। R O C R O E बेहतरीन है, ठीक है। तो ओवरऑल हम बात करें शेयर क्या नजर आता है, अच्छा नजर आता है, बट ये शेयर की एक हिस्ट्री है, ठीक है ना। शेयर यहाँ पर आ, काफी लंबे टाइम से यहाँ पर मार्केट में टिका हुआ है, तो अच्छा शेयर है। As well as yearly base पे अगर हम देखें तो ईयरली बेस पे आपको समझ में आएगा कि कंपनी का ईयरली बेस पे परफॉर्मेंस अच्छा है। एज वेल एज यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें वो यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आया है, मार्जिन भी यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आया है, ठीक है। बट नेक्स्ट क्वार्टर कैसा हो सकता है, नेक्स्ट क्वार्टर में थोड़ा सा डेंट आ सकता है, इस चीज को याद रखिएगा, क्योंकि सेल्स यहाँ पर डिक्रीज हो रही है और यहाँ पर सेल्स इंक्रीज हो रही है, ठीक है ना। तो इस चीज को याद रखिएगा, प्रॉफिट को यहाँ पर कंपेयर करिएगा, अगली बार क्या इतना आ सकता है, क्या अगले बार का मार्जिन इतना आ सकता है पच्चीस परसेंट को जो बीट कर दे, क्या इतना प्रॉफिट आ सकता है जो इसे बीट कर दे, क्या इसी ले इससे ज्यादा यहाँ पर इसके नंबर आ सकते हैं, अगर इसके ज्यादा नंबर आए तो शेयर यहाँ पर चलता हुआ नजर आ सकता है, अदरवाइज हो सकता है कि एक कंसोलिडेशन मोड पे जाता हुआ नजर आए। ईयरली बेस पे बात करें तो परफॉर्मेंस ठीक ठाक यहाँ पर नजर आता है, ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है बट बहुत अच्छा है। यहाँ पर बात करें रिजर्व्स की, रिजर्व्स है कंपनी के पास अच्छे खासे, बोरोइंग साथ साथ यहाँ पर बढ़ी है, इस बार बोरोइंग बहुत ज़्यादा बढ़ी है, बट 40 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं, पॉजिटिव फैक्टर है और कैश भी पड़ा हुआ है। और अब अगर हम यहाँ पर बात करें कंपनी डिविडेंड भी यहाँ पर अब देती हुई नजर आ रही है। कैश की बात करें, cash from operating activity positive है, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर हम देखें और चीज़ें तो यहाँ पर आपको पता चलेगा प्रमोटर्स के पास 55.18% के शेयर है जो इस क्वार्टर में थोड़े से पॉइंट में कुछ कम किए हैं और एफ आईज ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है, ये एक पॉजिटिव फैक्टर है।
और पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास 42% के शेयर है, बट उनमें से कुछ लोगों ने इस क्वार्टर में पूरी तरीके से एग्जिट ले लिया है, ठीक है, इस चीज को भूलना नहीं है। बट कुछ लोगों ने यहाँ पर खरीदा भी है इस पर्टिकुलर क्वार्टर में, तो ये भी आपको याद रखना। तो क्या हो रहा है, कुछ लोग खरीद रहे हैं, कुछ लोग बेच रहे हैं। यहाँ पर आप देखोगे प्रमोटर्स ने यहाँ पर अच्छे खासे कुछ शेयर यहाँ पर निकालते हुए नजर आए हैं, ठीक है ना। और इससे पहले प्रमोटर्स क्या कर रहे थे, लगातार यहाँ पर खरीद रहे थे, अब क्या है, थोड़ा सा निकालते हुए नजर आए, तो इस चीज को भी यहाँ पर ध्यान में रखना। तो ये हो सकता है कि आने वाले रिजल्ट थोड़े से परेशान करते हुए नजर आए, और अगर ऐसा होता है तो चीजें क्या हो सकती है आगे, तो आपको एक स्टेप आगे रहोगे, आ, सब चीज को अपने माइंड में रखोगे तो कहीं ना कहीं प्रॉफिट में रहोगे। अदरवाइज टॉप पे खरीदोगे और नीचे बेचोगे तो लॉस होगा, और नीचे खरीदोगे टॉप पे बेचोगे तो प्रॉफिट होगा। और नीचे खरीदने की जरूरत नहीं है, बीच में खरीदोगे और बीच में ही बेच दोगे तो आप तो भी आप प्रॉफिट कमाओगे, ठीक है। तो चाइन यहाँ पर इसके टेक्निकल से रिलेटेड बातें करते हैं, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन, वीडियो जाके देखिए, एज वेल एज चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट। और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखना है, सीखने का तरीका यहाँ है, इन नंबरों को नोट करें, साथ में काम करना है तो कॉल मैसेज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर फंडामेंटल की बात करें, for this quarter this is the best fundamental, ठीक है ना, ठीक ठाक नजर आते हैं, इतने बेकार नहीं नजर आते, सब कुछ अच्छा है। तो हो सकता है यहाँ पर एक गिरावट हो चुकी है, क्योंकि ये गिरावट भी अगर हम देखें तो ये गिरावट कोई छोटी मोटी गिरावट नहीं है, ये गिरावट एक बड़ी गिरावट थी, जो कि आप अगर यहाँ पर देखोगे लगभग चौंतीस परसेंट की गिरावट हो चुकी है, ठीक है। तो अगर कोई यहाँ पर खरीद रहा है, एक स्टॉप लॉस जरूर लगाइएगा थ्री सिक्सटी रुपीज के आसपास का, ठीक है। चीजें नीचे आती है तो तीन सौ और थ्री ट्वेंटी वन तक यहाँ पर आती हुई दिखाई दे सकती है और तीन सौ रुपये तक आ सकती है। दूसरी बात, क्या मेरे पास शेयर है? बिल्कुल भी नहीं। क्या आ, किसी और के पास शेयर है? हो सकता है कि मैंने कभी बताया हो, उन्होंने रख रखा हो, ठीक है ना, बट मैं इन बिटवीन यहाँ पर बीच में निकल गया था, अभी मेरे पास ये शेयर नहीं है। क्या मैं इसमें खरीद सकता हूँ? बिल्कुल खरीद सकता हूँ, ठीक है। अगर मुझे यहाँ पर दिखाई देगा प्राइस एक्शन, यहाँ पर क्या होता है प्राइस एक्शन वॉल्यूम एनालिसिस, अगर उसे जानना चाहते हो तो कोर्स में बताते हैं हम। अगर वो दिखाई देगा मैं यहाँ पर देखूंगा। अभी दिखाई दे रहा है, ऑपरेटर मुझे दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर दोबारा आते हुए दिखाई दे रहा है। आ, कब यहाँ पर अच्छी बाइंग बनेगी? मुझे लगता है कि जब ये शेयर चार सौ तीस रुपए के ऊपर जाएगा तब एक अच्छी बाइंग बनेगी। एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के आप वहां पर तब कैरी कर सकते हैं फॉर द टारगेट ऑफ 562। 562 के क्या ऊपर जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है। कब जा सकता है? उसके लिए कंपनी को बेहतरीन परफॉर्मेंस करना पड़ेगा। अगर परफॉर्म करेगी, ठीक है ना, तो फिर ये शेयर मुझे लगता है इस क्वार्टर में तो ज़्यादा नहीं, इस क्वार्टर में ये इसी रेंज में घूमता हुआ नजर आएगा, ऊपर पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, नीचे यहाँ पर साढ़े तीन सौ का लेवल। और जब ये अच्छा परफॉर्म कर देगा तो ये शेयर फिर यहाँ पर हज़ार रुपये तक भी जा सकता है। और यहाँ से अभी तक, अभी अगर मैं बात करूँ तो एक अभी भी आप देखोगे तो लगभग लगभग सैंतीस परसेंट की अपसाइड यहाँ पर दिखाई देती है। तो सैंतीस परसेंट के रिटर्न काफ़ी अच्छे रिटर्न होते हैं, ठीक है, जो कि मुझे लगता है इस क्वार्टर में आ जाने चाहिए। बट स्टिल जो तेजी की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि आप लोगे और शेयर में पैसा बनेगा, वो जब इसका ब्रेकआउट होगा तभी यहाँ पर बनेगा। तो आपको कैसे यहाँ पर सही टाइम पे यहाँ पर शेयर को पकड़ना है, आपको रखना है और पैसे बनाने हैं, वो चीज़ें तरकीब सीखनी है, तो इन नंबरों पर नोट करके कोर्स और साथ में काम करना चाहते हो काम करिए। आपको ऐसे मैनी स्टॉक्स हमारे आ, आपको पता चलेगी कि हम यहाँ पर किस तरीके से स्टडी करते हैं, किस तरीके से यहाँ पर काम करते हैं। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, थोड़ा सा ऊपर जा रहा है, एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ से ब्रेकआउट हुआ तो थोड़ा ऊपर जाना तय है, ठीक है, बट यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं हुआ तो यहाँ से दोबारा शायद नीचे आ सकता है। मार्केट की कंडीशन को भी देखना है, मार्केट थोड़ा सा करेक्शन मोड में मुझे नजर आता है, ठीक है, एक दो दिन के लिए, फिर उसके बाद दोबारा रैली शुरू हो सकती है। तो यहाँ पर जब रैली शुरू होगी तो शायद ये शेयर भी भागता हुआ नजर आए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना, एडुकेशनल पर्पज से इस वीडियो को लेना और लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much, God bless.